Good morning student, welcome to my class. आज हम Malvaceae family के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम सिस्टमेटिक पोजीशन को जानेंगे। Malvaceae की क्लास डाइकोटिलिडन है, sub class Polypetalae, series Thalamiflorae, order Malvales and family Malvaceae. Next point है characteristics of Malvaceae family. Malvaceae family के मुख्य लक्षण क्या हैं? So first point is hair on the body and mucilage in the tissue. Plant body पर हेयर्स प्रेजेंट होते हैं तथा म्यूसिलेजिनस टिश्यू पाए जाते हैं जिनसे स्टिकी सब्सटेंस सिक्रेट होता है। Second point, alternate phyllotaxy and stipule leaves. जो लीव्स होती हैं प्लांट में वे अल्टरनेट होती हैं, एकांतर होती हैं तथा स्टिप्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। स्टिप्यूल जो होता है वह लीफ के बेस पर एक छोटी पत्तीनुमा संरचना होती है, उसे स्टिप्यूल कहा जाता है। Multicostate reticulate venation on the leaves. पत्तियों में बहुशिरीय जालिका व शिरा विन्यास पाया जाता है जो कि डाइकॉट फैमिली का स्पेशल कैरेक्टर होता है। जितनी भी डाइकॉट फैमिलीज होती हैं उनमें रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। और बहुशिरीय जालिका व शिरा विन्यास का मतलब होता है कि जब एक से अधिक शिराएं एराइज होती हैं तो उसको कहा जाता है बहुशिरीय। Next point, presence of epicalyx. यह पॉइंट इस फैमिली का इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर को शो करता है क्योंकि जो इपीकैलिक्स होते हैं वो केवल Malvaceae family में ही देखने को मिलते हैं। इपीकैलिक्स प्लांट का वह पार्ट होता है जो कैलिक्स के बाहर प्रेजेंट होता है तथा थ्री टू सेवन की संख्या में यह पाया जाता है। कुछ ऐसे मेंबर हैं Malvaceae family के अं-, अंदर जिनमें इपीकैलिक्स एब्सेंट होता है, like Sida. Next point, monoadelphous stamen are present. जो स्टेमन्स होते हैं वह फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को इंडिकेट करता है, नर जननांग को दर्शाता है और यह एक संघीय होता है। Malvaceae family में स्टेमन्स एक संघीय होते हैं, यानी कि एक ग्रुप में प्रेजेंट होते हैं, मोनोथिकस होते हैं तथा इंट्रोज होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, स्पाइनस पोलन, परागकण स्पाइनस होते हैं। And last point is axile placentation. जो ओवरी होती है ओवरी के अंदर एक्साइल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है। ऐसा प्लेसेंटेशन जिसमें प्लेसेंटा ओवरी के एक्सिस से एराइज होता है उसे एक्साइल प्लेसेंटेशन कहते हैं। अब हम जानेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ this family. ये इस फैमिली का वितरण देखेंगे हम। This family is also known as lady finger family और चाइना रोज फैमिली। इसे भिंडी कुल या चाइना रोज या गुड़हल कुल के नाम से भी जाना जाता है। Malvaceae is a family of flowering plants. यह फ्लावरिंग प्लांट की फैमिली होती है तथा इसमें 244 जेनेरा व 4225 स्पीशीज़ ज्ञात हैं।
Well known member of economic importance, इसके ज़्यादातर मेंबर जो होते हैं आर्थिक महत्व के होते हैं, जिनसे हम इनकम कमा सकते हैं। Example of Malvaceae family. Malvaceae family के कुछ एग्जाम्पल्स हैं like Abutilon, Althaea, Gossypium, Hibiscus, Malvastrum, Malva and Sida. ये मालवेसी कुल के कुछ इम्पोर्टेंट प्लांट्स हैं। अगला बिंदु आता है vegetative vegetative character of Malvaceae family. जब हम कोई भी फैमिली को डिस्क्राइब करते हैं तो हर प्लांट के दो पार्ट होते हैं, एक होता है vegetative part and second is reproductive part. Vegetative part ऐसा पार्ट होता है जिसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एब्सेंट होते हैं, like root, stem and leaf. तो अभी हम यहाँ पर वेजिटेटिव कैरेक्टर या वृद्धि लक्षणों का अध्ययन करेंगे, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है हैबिट यानी कि स्वभाव। The plant are generally herbs, shrubs and a few trees. ज़्यादातर इस फैमिली के जो मेंबर होते हैं वह हर्ब्स होते हैं, कुछ मेंबर श्रब्स और कुछ मेंबर ट्री के रूप में देखने को मिलते हैं। With a mucilage shape in the all parts. Generally जो म्यूसिलेजिनस शेप होता है वह प्लांट के हर पार्ट में पाया जाता है, चिपचिपा पदार्थ पौधों के भागों में दिखाई देता है। Usually young parts of the plants are covered with stellate hairs. Generally जो यंग पार्ट्स होता है वह कवर्ड रहता है स्टेलेट हेयर, यानी कि ऐसे हेयर जो स्टार शेप्ड होते हैं उन्हीं से प्लांट का यंग पार्ट्स ढका हुआ होता है। Next point root. Generally तो टेप रूट सिस्टम देखने को मिलता है। It means जो भी डाइकॉट फैमिली होती हैं उनमें जड़ जो होती है वह मूसला जड़ के रूप में पाई जाती है और शाखित होती है। मूसला जड़ वह जड़ होती है जो अधिक गहराई तक जाती है, जिसमें एक प्राइमरी रूट प्रेजेंट होती है, एक मेन रूट होती है और उससे कई सारी जो होती हैं secondary and tertiary roots arise होती है और डीप पेनिट्रेट होती है, ज़्यादा गहराई तक जो जाती हैं जड़ें वो कहलाती हैं मूसला जड़, जो कि डाइकॉट फैमिली में ही देखने को मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है स्टेम यानी कि तना। तना जो होता है वह हर्बेशियस या वुडी होता है, ब्रांच्ड होता है यानी कि शाखित होता है, इरेक्ट मीन्स सीधा, सिलेंड्रिकल यानी कि बेलनाकार, विथ स्टेलेट हेयर यानी कि स्टेलेट हेयर्स भी इसमें प्रेजेंट होते हैं। यह स्टेम का कैरेक्टर है। नेक्स्ट पॉइंट है लीव्स यानी कि पत्तियाँ। जो इस फैमिली में प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं उनमें पत्तियाँ अल्टरनेट होती हैं यानी कि एकांतर होती हैं, पिटियोलेट होती हैं।
यानी कि उस पत्ती में व्रंत पाया जाता है, डंठल पाया जाता है, उसको पिटियोल कहा जाता है। लीफ के डंठल को हम पिटियोल कहते हैं या पर्णवृंत कहा जाता है। स्टिप्यूलेट होता है, स्टिप्यूल प्रेजेंट होते हैं। डेसिडियस होता है, सिंपल होती पत्ती, पामेटली डिवाइडेड और लोब्ड होती है, मार्जिन सिरेट होते हैं, एपेक्स एक्यूट होता है, मल्टी कॉस्टेड रेटिकुलेट वेनेशन होता है। यानी कि जो लीफ होती हैं वो एकांतर होती हैं, डंठल युक्त होती हैं, उसमें स्टिप्यूल्स पाए जाते हैं, सरल होती है। सरल पत्ती यानी कि ऐसी पत्ती होती है कि जब जो मिड रिब होती है जो मार्जिन को टच ना करे, यानी कि जो मध्य शिरा होती है वह जब मार्जिन को टच ना करे। इसके बाद हम आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आता है floral character of this family. इस फैमिली के जो पुष्पीय लक्षण हैं वो क्या हैं? तो सबसे पहले हम देखेंगे इन्फ्लोरेसेंस यानी कि पुष्पक्रम। पुष्पक्रम वह भाग होता है जिस पर फ्लावर अरेंज्ड होते हैं अलग-अलग पैटर्न पर, यानी कि पुष्पावली वृंत पर पुष्पों के लगने का क्रम पुष्पक्रम कहलाता है। यह मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, रेसिमोज एंड साइमोज। यहाँ पर हम Malvaceae family में यदि देखें तो पुष्पक्रम सोलिटरी एक्सिलरी होता है हिबिस्कस में, और सोलिटरी टर्मिनल जो होता है वो होता है एब्लूटी लॉन में। नेक्स्ट पॉइंट आता है फ्लावर यानी कि पुष्प, जो कि प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट को दर्शाता है। फ्लावर पेडिसिलेट होता है। पेडिसिलेट मतलब पुष्प वृंत होता है, पुष्प में डंठल पाया जाता है, उसको पुष्प वृंत कहा जाता है। ब्रैक्ट प्रेजेंट होते हैं पुष्प पेडिसिल के बेस पर जब लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है उसको ब्रैक्ट कहा जाता है। Next bracteolate in the form of epicalyx. Bracteolate जो होते हैं वो इपिकैलिक्स के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट मीन्स द्विलिंगी। जब फ्लावर में मेल और फीमेल दोनों ऑर्गन प्रेजेंट हो तो उसको हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल फ्लावर कहा जाता है। कंप्लीट मीन्स पूर्ण होता है पुष्प, यानी कि जब फ्लावर में चारों चक्र मौजूद हो, यानी कि फर्स्ट चक्र होता है calyx, second corolla, third androecium और फोर्थ गाइनोशियम। जब किसी फ्लावर में ये चारों चक्र मौजूद हो तो वह फ्लावर कंप्लीट या पूर्ण फ्लावर कहलाता है। एक्टिनोमॉर्फिक यानी कि ऐसा फ्लावर जो किसी भी प्लेन से कट करने पर दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाता है उसको कहा जाता है एक्टिनोमॉर्फिक या त्रिज्या सम्मित फ्लावर। पेंटामेरस it means जब फ्लावर के पार्ट्स पाँच पाँच की संख्या में प्रेजेंट हो तो उसको पेंटामेरस कहा जाता है। हाइपोगाइनस यानी कि जब ओवरी सुपीरियर हो, जब ओवरी ऊपर की तरफ हो और उसकी तीनों वल्स ओवरी के नीचे से अराइज हो तो उसको कहा जाता है हाइपोगाइनस फ्लावर।
नेक्स्ट पॉइंट है इपीकैलिक्स, जो कि इस फैमिली का मुख्य लक्षण है। इपीकैलिक्स जो होता है कैलिक्स के बाहर प्रेजेंट होता है और Malvaceae कुल में यदि हम देखें तो three to seven epicalyx present होते हैं गॉसिपियम में और सेवन टू नाइन होते हैं एल्थिया में। नेक्स्ट पॉइंट कैलिक्स, जिसे कहा जाता है बाह्यदल। Five sepals connect at the base. Sepals की संख्या होती है पाँच, जो बेस से जुड़े होते हैं, परसिस्टेंट होते हैं यानी कि चिरलग्न होते हैं और इनमें वॉल्वेट एस्टिवेशन पाया जाता है। वॉल्वेट एस्टिवेशन यानी कि कोर स्पर्शी विन्यास होता है। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कोर स्पर्शी विन्यास क्या होता है। विन्यास अलग-अलग तरह का होता है, परंतु यहाँ पर हम कैलिक्स में कोर स्पर्शी देखें तो आप देखेंगे स्टूडेंट कि नंबर ऑफ सेपल्स हैं फाइव और सभी सेपल्स जो हैं वो उनके कोर या किनारे जो हैं एक दूसरे के आमने सामने होते हैं, लेकिन एक दूसरे को ढकते नहीं है। ऐसा एस्टिवेशन कहलाता है वॉल्वेट एस्टिवेशन। यहाँ आप देखेंगे कि पाँच नंबर ऑफ सेपल्स कितने हैं, five, one, two, three, four and five. ये फाइव सेपल्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें फर्स्ट जो सेपल है उसका अग्र सिरा और पश्च सिरा आप देख सकते हैं। सेकंड सेपल का अग्र सिरा और फर्स्ट सेपल का अग्र सिरा दोनों एक दूसरे के आमने सामने होते हैं, लेकिन एक दूसरे को ढकते नहीं हैं। उसे कहा जाता है कोर स्पर्शी शिरा, सॉरी कोर स्पर्शी विन्यास। अब हम देखेंगे यहाँ पर अगला पॉइंट, कैलिक्स के बाद आता है करोला। यह पुष्प का दूसरा चक्र होता है। आपको यहाँ एक और चीज़ बता देती हूँ कि कैलिक्स और करोला फ्लावर के एसेसरी पार्ट होते हैं, सहायक भाग होते हैं, जो कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का प्रोटेक्शन करते हैं। तो पुष्प का फर्स्ट चक्र जो होता है वह कैलिक्स होता है और सेकंड चक्र है करोला। यहाँ पर फाइव पेटल्स होते हैं। करोला की एक इकाई पेटल्स कहलाती है। संख्या है इसकी पाँच, पाँच पेटल्स प्रेजेंट होते हैं। पॉलीपेटलस होते हैं यानी कि ये स्वतंत्र होते हैं, पाँचों पेटल्स स्वतंत्र होते हैं। Sometimes slightly connect at the base with the staminal tube. कभी-कभी ये जो होते हैं स्टेमिनल ट्यूब के द्वारा बेस से कनेक्ट होते हैं, वो कंडीशन कहलाती है इपीपेटलस। लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं, सुंदर दिखते हैं और इसमें एस्टिवेशन पाया जाता है ट्विस्टेड। तो मैं आपको यहाँ पर जो करोला है, करोला का अरेंजमेंट भी आपको मैं यहाँ पर समझाऊंगी कि ट्विस्टेड एस्टिवेशन क्या होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, व्यावर्तित विन्यास क्या होता है। तो नंबर ऑफ पेटल्स हैं five, first petal, second petal and third फोर्थ एंड आप लास्ट देखेंगे फिफ्थ। ये आप देख सकते हैं पांच पेटल्स हैं, first, second, third, fourth and fifth. ये मैंने नंबरिंग की है। यहाँ आप अरेंजमेंट देख सकते हैं कि जो फर्स्ट पेटल है उसका अग्र सिरा बाहर की तरफ है और पश्च सिरा अंदर की तरफ है। सेकंड पेटल को अगर हम देखें, सेकंड पेटल में तो अग्र सिरा बाहर, पश्च अंदर। थर्ड पेटल में भी यही क्रम दिखाई दे रहा है कि अग्र सिरा बाहर और पश्च सिरा अंदर, यानी कि हर पेटल का एक सिरा बाहर और एक अंदर की तरफ दिखाई दे रहा है। इस तरह का जब विन्यास होता है तो उसको कहा जाता है ट्विस्टेड एस्टिवेशन, जो कि कोरोला में देखने को मिलता है। अगला पॉइंट आता है एंड्रोशियम। यह फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। इसकी एक इकाई स्टेमन कहलाती है और एक स्टेमन के तीन भाग होते हैं, एंथर, फिलामेंट एंड कनेक्टिव। यहाँ पर हम देखें तो स्टेमन्स इनडेफिनेट होते हैं, अनंत होते हैं, मोनोएडल्फस होते हैं जो कि आपको बताया गया है, एक संघी होते हैं, एक समूह में प्रेजेंट होते हैं। फॉर्मिंग ए स्टेमिनल ट्यूब, ये सभी स्टेमन्स जो होते हैं पुंकेसर आप आपस में जुड़कर एक स्टेमिनल ट्यूब का निर्माण करते हैं। इपीपेटलस होते हैं, यानी कि पेटल से जुड़े हुए होते हैं। Staminal tube united with the corolla, यानी कि जब स्टेमिनल ट्यूब कोरोला से जुड़ जाती है तो वो इपीपेटलस कंडीशन को दर्शाती है। एंथर मोनोथिकस होते हैं, रेनीफॉर्म होते हैं, बेसिफिक्स्ड होते हैं, बेस से जुड़े होते हैं, फिलामेंट छोटा होता है और ये इंट्रोज होते हैं, अंदर की ओर फटते हैं। यह एंड्रोशियम का मुख्य कैरेक्टर्स हैं। एंड लास्ट हम देखेंगे गाइनोशियम, यानी कि इसको कहा जाता है जायांग। यह फ्लावर का सबसे अंतिम चक्र होता है और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को दर्शाता है। मादा जनन अंग होता है। इसकी एक इकाई कहलाती है कार्पल और एक कार्पल के तीन भाग होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। जो ओवरी होता है वह सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है जहाँ पर एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है। यहाँ पर हम देखें तो गाइनोशियम कैसा होता है, मल्टी कार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी होती है, यानी कि कार्पल एक से अधिक होते हैं, जुड़े हुए होते हैं और ओवरी सुपीरियर होती है, यानी कि फ्लावर हाइपोगाइनस हमने देखा, हाइपोगाइनस फ्लावर मीन्स ओवरी का सुपीरियर होना। यूजुअली फाइव होते हैं हिबिस्कस में, इंडेफिनेट एब्ल्यूटॉन में देखे गए हैं। एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है, ovules one to many in each locule and style एक होती है, लॉन्ग होती है। Passing through the staminal tube, जो स्टाइल होती है वो स्टेमिनल ट्यूब से पास होती है। स्टिग्मा correspondent to the number of carpels. जितने कार्पल की संख्या होती है उतने ही स्टिग्मा इसमें पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है फ्रूट यानी कि फल, जो कि कैप्सूल प्रकार का होता है और बेरी प्रकार के भी कुछ मेंबर्स में देखने को मिलता है। एंड अगला पॉइंट हम देखेंगे सीड, बीज। बीज जो होते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। कुछ जेनेरा में seed coat is densely tomentose. Next point आता है पोलिनेशन यानी कि परागण। जो परागण की क्रिया होती है वह दो प्रकार की होती है, परपरागण एंड स्वपरागण। यहाँ हम अगर देखें तो यहाँ पर क्रॉस पॉलिनेशन देखने को मिलता है जो कि इंसेक्ट के द्वारा होता है, लेकिन साइडा ऐसा मेंबर है जिसमें सेल्फ पॉलिनेशन देखा गया है। यह एक एक्सेप्शन है। यहाँ आप फ्लोरल फार्मूला देख सकते हैं स्टूडेंट। यदि आप देखें तो फर्स्ट में आप देखेंगे बी आर लिखा हुआ है। बी आर मीन्स होता है ब्रैक्ट। यदि फ्लावर में ब्रैक्ट प्रेजेंट है तो उसको कहा जाता है बी आर. एक से अधिक अगर ब्रैक्ट है तो ब्रैक्टियोलेट। यहाँ आप साइन देख सकते हैं एक्टिनोमार्फिक, द्विलिंगी, epicalyx, calyx, corolla, androecium and gynoecium. तो यहाँ मैं आपको ठीक से फ्लोरल फार्मूला बताती हूँ कि कैसे इसका फार्मूला एफ एफ क्या होता है। तो बी आर यानी कि यह फ्लावर में ब्रैक्ट प्रेजेंट हो, बी आर. फिर यदि फ्लावर एक्टिनोमार्फिक है तो एक्टिनोमार्फिक का साइन होगा ये। फिर द्विलिंगी है अगर फ्लावर, हर्मेफ्रोडाइट है तो द्विलिंगी जिस पर नर जननांग ऊपर की तरफ और मादा जननांग दिखाई दे रहा है नीचे। एक ही फ्लावर पर जब दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हो तो वो द्विलिंगी पुष्प कहलाता है। फिर इपीकैलिक्स इसमें प्रेजेंट होते हैं तो हम लिखेंगे E P I E P calyx के लिए के, इपीकैलिक्स कितनी संख्या में है, थ्री टू सेवन की संख्या में इपीकैलिक्स प्रेजेंट है। नेक्स्ट आता है कैलिक्स, तो कैलिक्स के लिए हम लिखेंगे के। कितने हमने देखे थे यहाँ पर, कैलिक्स थे, सेपल्स थे फाइव, फिर जुड़े हुए थे इसलिए जुड़े हुए बताएंगे हम। यदि फ्यूज्ड होंगे तो हम लिख देंगे फ्यूज्ड, फ्री एंड फ्यूज्ड, ठीक है। नेक्स्ट होता है करोला दल, जिसे कहा जाता है दल, जो संख्या में पाँच होते हैं। करोला के बाद आता है एंड्रोशियम, एंड्रोशियम अनंत है, इनडेफिनेट, इपीपेटलस कंडीशन होती है। और लास्ट हम देखेंगे गाइनोशियम। यदि हम गुड़हल की बात करें तो गुड़हल में फाइव कार्पल होते हैं, पेंटाकार्पेलरी, सिनकार्पस और सुपीरियर ओवरी।
ठीक है, तो यहाँ पर ये हमने फ्लोरल फार्मूला जाना, तो इस प्रकार से हम इस फैमिली को और अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं डायग्राम, इसके फैमिली के डायग्राम्स बताए हैं। ये ओवरी का टीएस है, ये फ्लोरल डायग्राम दिया हुआ है। यहाँ ये पूरा गुड़हल का प्लांट है, पूरी प्लांट ट्विग है। ये फ्लावर का एलएस दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मोनोएडल्फस कंडीशन है। यहाँ आप देख सकते हैं फाइव स्टिग्मा प्रेजेंट है और ये पूरा गाइनोशियम होता है जिसमें स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी प्रेजेंट होते हैं। ये टीएस ओवरी का और ये फ्लोरल डायग्राम है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं यहीं पर फ्लोरल डायग्राम को और विस्तार से बताऊंगी। धन्यवाद। Thank you for watching.